बुल मोरी सुडेंट्स वेलकम टू क्लास वन बच्चो इसकी पहले वीडियो में मैंने आपको वर्तनी और शुर्तियक पढ़िक के बारे में बताया था आज हम लोग दूराओ कार्या में सबसे पहले देखेंगे एक शब्दों को शूत करें तो बच्चो सबसे पहले आद द बच्चो इसको शुच करकी शरीषद लिखना है लव हर्षविकार तो नहीं होता ना लव में कौन सी मात्रा होती है देखिकार शरीषद क्या हुआ हुआ मच्चली तो यहां बच्चों मों लिखेंगे माच्चा लदेखेंगी घनोष तो ने बोलते हैं क्या बोलते हैं धनोष को उपर का सिरो रखा खुला ता सिरो रख होता है उपर के सिर के उफर की एलेखा खुला रखना है धंतना शुकार आद ईकर JOSH और दूसरे नमबर देखेंगे बच्चो इन शब्दों को क्रम से सजाएं यहां पर इधर अक्षा लेखा गया है आपको सुनर से अच्छी तरह पढ़णा है और सबसे पेरी कौन सा अक्षा होगा उसके बाद कौन सा अक्षा होगा peta मिलाकर शही सब कम के दूसर सजाएंगे जैसे यहां पर हम लिखेंगे जी वर नव जीवन यहां पर है या च्छा तो पहले क्या लिखेंगे या च्छा मतलब कुछ भी होता ना च्छा या तो च्छा अकर च्छा लिखेंगे लियात्मक शच्छ लिखें बचो लत मतल ऑले च्छछ समानद वाले शच्छ कहते हैं अब यहां देखीगे दाना यहां बिना है, यहां बिना है, दाना, पाना, क्योंग्हश्व पाला अक्षर बाना है, खाना यहां पर क्योंत पहला अच्छर बदने हैं खाना हार पहला अच्छर बदलकर मार पहला अच्छर बदलकर चार अब चौधी नमबर पर देखेंगे बच्छो बिनोब शब लिखें बिनोब शब का अठ होता है विप्रित आठक शब उल्टा शब एक दूसरे के विप्रित अठको प्रदट करते हैं जैसे ओपर का उल्टा शब क्या हुआ लीचे आना का उल्टा शक जाना तो बच्चो इन शब्दों को शूत करें इन शब्दों को क्रम से सजाएं लियात्मक शब्द लिखें विलोग शब्द लिखें यह आप लोग अच्छी तुरह समझ गय होंगे और जान भी गय होंगे बच्चो वर्तनी सुची से आपको वर्तनी अच्छी तरह याद करना है तब आप यह असाली से बनाएंगे धन्यवाद हाँ हुत हाँ झाल झाल